नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जैन धर्म की और बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैन धर्म से रिलेटेड एग्जाम के अंदर प्रश्न बनते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद जैन धर्म से जुड़े हुए जितने भी प्रश्न हैं आपके वो सॉल्व हो जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले हमने बौद्ध धर्म के बारे में बात करी थी। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैन धर्म की अगर हम बात करें इनके संस्थापक की, तो इनके अंदर जो संस्थापक होते हैं या जो इनके गुरु होते हैं, संस्थापक गुरु, उनको तीर्थंकर कहा जाता है। कुल तीर्थंकरों की जो संख्या थी वो 24 थी। तो ये आपको ध्यान रखना है, जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए थे, ये 24 हुए थे। तो इनमें सबसे पहले थे ऋषभदेव, जिनको ऋषभनाथ या आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है। तो जैन धर्म के संस्थापक या जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे, तो वो ऋषभदेव थे। ठीक है, ऋषभदेव को नारायण का अवतार बताया गया है। ठीक है, ऋषभदेव को नारायण का अवतार माना जाता है। कौन से ग्रंथों में माना जाता है, तो इसका उल्लेख विष्णु पुराण और भागवत पुराण में मिलता है। तो प्रश्न पूछा जा सकता है किस जैन तीर्थंकर को नारायण का अवतार माना जाता है, तो वो है ऋषभदेव। ठीक है, पुराण ग्रंथ स्रोत कौन से हैं, तो वो है विष्णु पुराण और भागवत पुराण। इसी प्रकार अगले फिर इनके दूसरे तीर्थंकर आए जिनका नाम अजीतनाथ था। फिर इनके तीसरे आए, चौथे आए, ऐसे ही करते करते इनके पूरे 22 तीर्थंकर हुए। वो हमारे लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं हैं, अभी आगे कुछ इंपॉर्टेंट है उनको हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद आए 23वें तीर्थंकर, जो हमको कुछ प्रश्न यहाँ पे देंगे। देखिए, 23वें तीर्थंकर हुए पार्श्वनाथ। पार्श्वनाथ के पिता का नाम था अश्वसेन और ये काशी के राजा थे। ठीक है, पार्श्व पार्श्वनाथ का जन्म कहाँ हुआ, काशी में हुआ, क्योंकि इनके पिता काशी के नरेश थे। इनका नाम था अश्वसेन। का पार्श्वनाथ ने 30 वर्ष की आयु में अपने गृह का त्याग किया, संन्यास इन्होंने लिया। तो कितनी आयु में, 30 वर्ष की आयु में। इन्होंने जब अपनी शिक्षाएं दी तो इन्होंने चार प्रमुख शिक्षाएं दी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हमको याद रखना है। ठीक है, ये चार शिक्षाएं किसने दी हैं, ये दी हैं पार्श्वनाथ ने। ठीक है, कौन कौन सी हैं, देखिए, अहिंसा यानी कि हिंसा ना करना। दूसरी शिक्षा दी इन्होंने सत्य वचन यानी कि सदा सत्य बोलना। तीसरी शिक्षा दी इन्होंने असत्य यानी कि चोरी ना करना। चौथी शिक्षा दी इन्होंने अपरिग्रह। तो ये चार शिक्षाएं किसने दी हैं, ये पार्श्वनाथ ने दी है। बाद में इन चारों शिक्षाओं के साथ एक और शिक्षा जोड़ दी गई ब्रह्मचार्य, उसको जोड़ा महावीर स्वामी ने, और इन पांचों को बोला गया पांच महाव्रत। जैन धर्म के पांच महाव्रत कौन से हैं, ये चार और एक जो महावीर स्वामी ने जोड़ा ब्रह्मचार्य, उसके बारे में अभी आगे बात करेंगे डिटेल में। पार्श्वनाथ को निर्वाण की प्राप्ति समेत पर्वत पर हुई थी। तो ये भी पूछा जा सकता है किस जैन तीर्थंकर को समेत पर्वत पर निर्वाण की प्राप्ति होती है, तो यह है 23वें तीर्थंकर जिनका नाम है पार्श्वनाथ। इसके बाद हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है जैन धर्म के 24वें और अंतिम तीर्थंकर कौन थे, महावीर स्वामी थे। महावीर स्वामी को जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। तो आपको प्रश्न बनेगा जैन धर्म के संस्थापक कौन है, तो ऋषभदेव। और जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कौन है, तो वो है महावीर स्वामी।
इनके बचपन का नाम वर्धमान था। जिस प्रकार महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था, ऐसे ही इनके बचपन का नाम क्या था? वर्धमान था। इनके अगर हम जन्म की बात करें तो इनका जन्म 540 ईसा पूर्व कुंडग्राम में इनका जन्म होता है, ठीक है। वैशाली में ये पड़ता है। वैशाली देखिए कहाँ था? वैशाली वज्जी महाजनपद की राजधानी थी। एक जनपद है वज्जी, ठीक है, वज्जी महाजनपद है, उसकी राजधानी थी वैशाली, तो वहाँ पर इनका जन्म हुआ था, ठीक है, कुंडग्राम में। मृत्यु की बात करें तो चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु होती है पावापुरी राजगृह में, ठीक है, राजगृह या राजगीर भी इसको कहा जाता है, जो कि मगध की राजधानी थी, ठीक है। तो आपको दोनों याद रखना है, इनकी जन्म कहाँ हुआ, कब हुआ और मृत्यु कहाँ हुई, कब हुई, ठीक है, दोनों बातें याद रखनी है। इनके अगर हम पिता की बात करें तो इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था और वो किस कुल के थे? वो ज्ञात्रक कुल के थे। कई बार पेपर में कुल भी पूछ लिया जाता है, जैसे महात्मा बुद्ध के जो पिता थे वो शाक्य कुल के थे या शाक्य गण के थे, इसीलिए महात्मा बुद्ध को शाक्य मुनि भी कहा जाता है। उसी प्रकार इनके पिता किस कुल के थे? ये ज्ञात्रक कुल के थे। माता की बात करें तो इनकी माता का नाम त्रिशिला था और यह चेटक की बहन थी। चेटक देखिए उस समय वैशाली के अंदर एक नरेश थे, उनकी बहन के साथ इनके जो पिता थे सिद्धार्थ, उनका विवाह होता है त्रिशिला, और ये महावीर स्वामी की माता थी, ठीक है। बाद में इसी चेटक की एक और पुत्री होती है चेलना, इसकी पुत्री होती है चेलना, जिसका विवाह मगध के राजा हर्यक जो वंश का संस्थापक था बिंबिसार, उसके साथ होता है, ठीक है। इनकी पत्नी का नाम क्या था? महावीर स्वामी की पत्नी का नाम, इनकी पत्नी का नाम यशोधा था, ठीक है। देखिए कंफ्यूज नहीं होना है, बौद्ध धर्म में महात्मा बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा था और इनकी पत्नी का नाम यशोधा था, ठीक है। इनकी पुत्री हुई, बाद में इनका नाम रखा गया प्रियदर्शिनी, ठीक है। तो महावीर स्वामी की पुत्री का नाम प्रियदर्शिनी था। इनके बड़े भाई नंदीवर्धन थे, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब महावीर स्वामी ने गृह त्याग किया, संन्यास इन्होंने लिया, तो इन्हीं की अनुमति से लिया। तो पूछा जा सकता है महावीर स्वामी ने किसकी अनुमति से संन्यास लिया था? तो नंदीवर्धन की अनुमति से, ठीक है। और ये कौन थे? ये इनके बड़े भाई थे। संन्यास इन्होंने भी 30 वर्ष की आयु में लिया था, ठीक है। महा, महात्मा बुद्ध ने कितनी वर्ष की आयु में लिया था संन्यास? 29 वर्ष की आयु में उन्होंने संन्यास लिया था। महावीर स्वामी हो या पार्श्वनाथ, इन्होंने 30 वर्ष की आयु में संन्यास लिया था। संन्यास लेने के बाद इन्होंने तपस्या करी ज्ञान की प्राप्ति के लिए और फाइनली इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो जैन धर्म के अंदर पूर्ण ज्ञान को, जो संपूर्ण ज्ञान है उसको क्या कहा गया है? तो जैन धर्म के अंदर संपूर्ण ज्ञान को कैवल्य कहा गया है। तो प्रश्न बन सकता है कि जैन धर्म में कैवल्य किसको कहा जाता है? यह ज्ञान को कहा जाता है, ठीक है, जो पूर्ण ज्ञान होता है उसको। इनको जब ज्ञान की प्राप्ति हुई महावीर स्वामी को, तो इनकी आयु उस समय 42 वर्ष थी, यानी कि इनको ज्ञान की प्राप्ति गृह त्याग के कितने वर्षों के बाद हुई? 12 वर्षों के बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। जबकि महात्मा बुद्ध को जब ज्ञान की प्राप्ति होती है उनकी आयु 35 वर्ष होती है, यानी कि उन्हें 6 वर्ष में ही ज्ञान की प्राप्ति हो चुकी थी। तो दोनों बातें याद रखनी है। ज्ञान की प्राप्ति इनको कहाँ हुई? जाम्बिक ग्राम में हुई। नदी पूछेगा, त्रिजुपालिका नदी के तट पर इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई और वृक्ष था वहां पर साल वृक्ष के नीचे। तो दोनों बातें याद रखनी है। वृक्ष कौन सा है?
तो वृक्ष है साल का वृक्ष और नदी कौन सी है? त्रिजुपालिका नदी के तट पर इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई तो यह अन्य नामों से जाने गए। कौन कौन से नाम थे? यह जिन के नाम से जाने गए, जिनका अर्थ होता है विजेता। ये अहर्त के नाम से जाने गए, जिसका अर्थ होता है पूज्य या जिसका अर्थ होता है जो योगी होता है वो। अगला ये निग्रंथ के नाम से जाने गए, जिसका अर्थ होता है बंधनहीन, यानी कि अब ये हर बंधन से मुक्त हो चुके हैं। तो ये अन्य नामों से जाने गए महावीर स्वामी। महावीर के नाम से भी ये तभी जाने गए ज्ञान की प्राप्ति होने के बाद। महावीर का अर्थ होता है जो अपनी साधना के प्रति समर्पित हो, ठीक है। इन्होंने उसके बाद अपने उपदेश देने शुरू किए और प्रथम उपदेश इन्होंने राजगृह में ही दिया, जिसकी भाषा प्राकृत में थी। अपने उपदेश महावीर स्वामी ने किस भाषा में दिए? इन्होंने प्राकृत भाषा में दिए, जबकि महात्मा बुद्ध ने जो उपदेश दिए थे वो उन्होंने पाली भाषा में दिए थे। इन्होंने किस भाषा का प्रचार किया? इन्होंने प्राकृत भाषा में अपने उपदेशों का प्रचार किया। इसके बाद बात करते हैं महावीर के अनुयायियों के बारे में। तो महावीर के अनुयायियों को निग्रंथ कहा जाता है। यह भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है कि जैन धर्म में निग्रंथ किनको कहा जाता है। तो जो जैन धर्म के अनुयायी हैं, महावीर स्वामी के जो शिष्य हैं, उनको ये कहा गया था, ठीक है। महावीर स्वामी के प्रथम शिष्य कौन थे? तो ये बहुत बार पूछा गया है पेपर के अंदर। तो महावीर स्वामी के पहले शिष्य थे जामिल, ठीक है। जामिल या जमाली भी इनको कहीं पर कहा गया है। ये कौन थे इनके? ये इनके दामाद थे, यानी कि प्रियदर्शिनी जो इनकी पुत्री थी उनका विवाह जामिल नाम के एक व्यक्ति से होता है और यही बाद में महावीर स्वामी के प्रथम शिष्य बनते हैं। प्रथम जैन भिक्षुणी कौन थी? तो प्रथम जैन भिक्षुणी थी चंपा, ये भी आपको याद रखना है। अपने अनुयायियों को बांटा इन्होंने ग्यारह गणधरों में। देखिए इन्होंने क्या करा, अपने शिष्यों को जो इनके अनुयायी थे उनको ग्यारह गणधरों में बांटा ताकि वो अलग-अलग जगह के बौद्ध जो जैन धर्म है उसका विकास, उसका प्रचार प्रसार कर सकें। तो इन्होंने अपने अनुयायियों को ग्यारह गणधरों में बांटा था, पूछा जा सकता है, ठीक है। इनमें से जो दस गणधर थे उनकी मृत्यु महावीर स्वामी के जीवित रहते ही हो जाती है। केवल एक गणधर बचता है जिसकी मृत्यु नहीं होती है, वो थे सुधर्मन, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, महावीर की मृत्यु के बाद एकमात्र जीवित गणधर कौन था? सुधर्मन था, और यही फिर बाद में जैन धर्मगुरु बने, ठीक है। तो यह भी पूछा जाता है महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद जैन धर्म का प्रमुख कौन बने थे? वो बने थे सुधर्मन, ठीक है, क्योंकि ये एकमात्र जीवित व्यक्ति थे इन ग्यारह में से। जैन धर्म के त्रिरत्न की अगर हम बात करें, जैसे बौद्ध धर्म में भी त्रिरत्न थे, इसी प्रकार यहाँ पर भी त्रिरत्न हैं। कौन-कौन से हैं? देखिए, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। सम्यक दर्शन यानी कि आपका जो ज्ञान है, जो आपका ज्ञान है वो सत्य होना चाहिए, सत्य होना चाहिए। अगला है सम्यक ज्ञान, यानी कि जो ज्ञान है वही सर्वश्रेष्ठ है, ये आपको यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। तो ये इनके क्या है? ये इनके त्रिरत्न हैं। जिस प्रकार सम्यक आचरण यानी कि जो आपका आचरण है वो समान होना चाहिए, ठीक है। तो ये इनके क्या हैं? ये इनके त्रिरत्न हैं। सम्यक दर्शन यानी कि आपको सत्य में विश्वास करना है, ठीक है, इसका मतलब है सत्य में विश्वास करना है, जो सत्य है वही सच है।
सम्यक ज्ञान इसका मतलब है वास्तविक ज्ञान का आपको आचरण वो होना चाहिए, सही ज्ञान, ठीक है। सम्यक का मतलब मैंने पिछले वीडियो में बताया था सही, तो सही ज्ञान होना चाहिए और सही आचरण यानी कि हर परिस्थिति में आपका जो आचरण है वो समान होना चाहिए, चाहे वो दुख हो चाहे वो सुख हो। तो जैन धर्म के त्रिरत्न और बौद्ध धर्म के त्रिरत्न दोनों में अलग है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं पांच महाव्रतों की। तो देखिए पांच महाव्रतों में चार महाव्रतों के बारे में हमने ऊपर पढ़ा, इनकी शिक्षाएं किसने दी थी? पार्श्वनाथ ने दी थी। बहुत बार पूछा जाता है कि पांच महाव्रतों में इनमें से किसकी शिक्षा महावीर स्वामी ने नहीं दी थी या महावीर स्वामी ने दी थी। तो पांचों में से केवल एक शिक्षा महावीर स्वामी ने दी थी। सबसे पहली शिक्षा है अहिंसा, ये पार्श्वनाथ ने दी थी और यह जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत है। अगर आपको पूछा जाए कि जैन धर्म का पांच महाव्रतों में सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है तो वो है अहिंसा। दूसरा है सत्यवचन यानी कि सदा सत्य बोलो, असत्य यानी कि चोरी नहीं करना, अपरिग्रह यानी कि संपत्ति ना रखना और अंतिम जो है यहाँ पे वो है ब्रह्मचर्य। ये जो पांचवा महाव्रत है यह महावीर स्वामी के द्वारा जोड़ा गया था। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लियर हो गया होगा। शुरू के चार जो हैं ये पार्श्वनाथ की दी गई शिक्षाएं हैं और ये जो पांचवा दिया गया ये महावीर स्वामी के द्वारा दिया गया। इसके अलावा बात करते हैं विश्वास की। तो देखिए जैन धर्म जो है यह आत्मा में विश्वास करता है, ये पुनर्जन्म में विश्वास करता है, ये कर्म में विश्वास करता है और जैन धर्म का मानना है कि सभी दुखों का जो कारण है वो कर्म ही है, कर्म का फल है। जितना भी आपको दुख मिलता है या सुख मिलता है वो आपके कर्मों के कारण आपको मिलता है। जैसे हमने बौद्ध धर्म में पढ़ा था, वहाँ पर सब दुखों का कारण किसको माना गया था? तृष्णा को माना गया था, यानी कि इच्छा को माना गया था सभी दुखों का कारण। लेकिन यहाँ पे सभी दुखों का कारण माना गया है कर्म फल को, ठीक है। जैसा आप कर्म करेंगे उसी का आपको फल मिलेगा। इसके अलावा मोक्ष की यहाँ पे मान्यता है, मोक्ष को मानते हैं ये। वर्ण की यहाँ पे माना जाता है, वर्ण में भी ये लोग विश्वास करते हैं, ईश्वर में विश्वास नहीं करते हैं। जैसे बौद्ध धर्म था, बौद्ध धर्म में भी ईश्वर की मान्यता नहीं है, जैन धर्म में भी ईश्वर की मान्यता नहीं है। यानी कि दोनों धर्म क्या है, एक प्रकार से यह नास्तिक धर्म है क्योंकि यह ईश्वर में नहीं मानते। बौद्ध धर्म आत्मा में भी विश्वास नहीं करता है, यह आपको ध्यान रखना है। बाकी बौद्ध धर्म पुनर्जन्म में भी विश्वास करता है, कर्म में भी विश्वास करता है। आत्मा में जैन धर्म विश्वास करता है, बौद्ध धर्म विश्वास नहीं करता है, ठीक है। अब बात करते हैं जैन सभाओं की। जिस प्रकार चार बौद्ध संगीतियां या चार बौद्ध सभाएं हुई थी, उसी प्रकार दो बौद्ध जैन संगीतियां हुई थी, जैन सभाएं हुई थी। इनके बारे में बात करते हैं। पहली जैन सभा की बात करें तो यह 300 ईसा पूर्व में हुई थी। उस समय जो मगध के शासक थे वो कौन थे आपको पता है। 300 ईसा पूर्व में किसका शासन चल रहा है? चंद्रगुप्त मौर्य का वहाँ पे शासन चल रहा है। तो आपको ध्यान रखना है पहली जैन संगीति किसके काल में हुई थी? चंद्रगुप्त मौर्य के शासन काल में। स्थान था पाटलिपुत्र, अध्यक्ष बनाए गए स्थूलभद्र, ठीक है। अभी हम जब आगे पढ़ेंगे, हम जब जैन धर्म का विभाजन होता है तो इनके अनुयायियों को ही कहा गया था श्वेतांबर अनुयायी, ठीक है। जो इनके अनुयायी थे वो श्वेतांबर धर्म के अनुयायी थे। तो अध्यक्ष थे यहाँ पे स्थूलभद्र और इसके अंदर जो कार्य किया गया वो ये किया गया कि जैन साहित्य के 12 अंगों का संकलन किया गया। अभी हम जब जैन साहित्य पढ़ेंगे वहाँ पर मैं आपको बताऊंगा ये अंग क्या थे, ठीक है। तो जैन साहित्य की कुछ किताबें आप उनको बोल सकते हैं। अभी 12 अंग थे, इनको संकलित किया गया और जैन धर्म का विभाजन हो गया। तो जैन धर्म का विभाजन किसके शासनकाल में हुआ? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में ये विभाजन हुआ था, ठीक है।
अगली जो बौद्ध जैन संगीति हुई या जैन सभा हुई, ये हुई 512 ईस्वी के अंदर, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है कब हुई है, 512 ईस्वी में हुई। ये गुजरात के अंदर हुई, वल्लभी में, और इसके अध्यक्ष थे क्षमा क्षमा श्रवण। तो क्षमा श्रवण के अध्यक्षता में दूसरी जैन संगीति का आयोजन हुआ गुजरात के अंदर, और इसके अंदर जो महत्वपूर्ण कार्य किया गया ये किया गया कि जैन ग्रंथों का अंतिम रूप से संकलित कर दिया गया और उनको लिपिबद्ध कर दिया गया। तो जैन ग्रंथों को लिपिबद्ध कब किया गया? तो दूसरी जैन संगीति जो कि 512 ईस्वी में हुई थी। अब बात करते हैं जैन धर्म के विभाजन की। देखिए पहली बौद्ध संगीति में हमने बात करी जैन धर्म का विभाजन हो गया 300 ईसा पूर्व में। हुआ क्यों? देखिए 300 ईसा पूर्व में जब चंद्रगुप्त मौर्य का शासनकाल था उस समय मगध पर अकाल पड़ा, बहुत खतरनाक अकाल पड़ा वहाँ पर 12 वर्षों का, जिस कारण जो भद्रबाहु थे वो अपने कुछ शिष्यों को लेकर दक्षिण भारत की ओर चले गए, कर्नाटक में वो चले गए। लेकिन जब वो वापस आए बारह वर्षों के बाद, उन्होंने देखा कि मगध के जो जैन हैं इन्होंने अपने बहुत सारी जो परंपराएँ हैं उनको चेंज कर दिया। वो भी हम देखेंगे कौन कौन सी परंपराएं इन्होंने चेंज करी, जिसके कारण इनका और जो दक्षिण भारत से वापस आए थे उनके बीच में मतभेद हो गया, जिस कारण जैन धर्म का विभाजन हो गया। जैन धर्म का विभाजन दो पंथों में हुआ, एक थे श्वेतांबर जो स्थूलभद्र के अनुयायी थे और एक थे हमारे दिगंबर जो कि भद्रबाहु के अनुयायी थे। श्वेतांबर की अगर हम बात करें तो ये सफ़ेद वस्त्र पहनते हैं, ठीक है। तो जो श्वेतांबर हैं, जो स्थूलभद्र के अनुयायी हैं, ये सफ़ेद वस्त्र पहनते थे और इन्होंने भगवान जो महावीर स्वामी हैं इनको भगवान इन्होंने माना। तो देखिए अभी हम बात कर रहे हैं, ऊपर हमने बात करी कि जैन धर्म में ईश्वर को नहीं माना जाता है, लेकिन इनमें परिवर्तन आ गए, ये मगध में ही रुके और इनमें ये सारे परिवर्तन आ गए, ये इनको भगवान का दर्जा देने लगे, उनकी मूर्ति पूजा करने लगे, वस्त्र पहनने लगे, ठीक है। बौद्ध जैन धर्म के अंदर वस्त्र पहनने की अनुमति नहीं थी, महावीर स्वामी भी निर्वस्त्र रहे थे, ठीक है। तो यह आपको ध्यान रखना है, इनमें ये ये परिवर्तन आ गए जिस कारण इनका मतभेद जो भद्रबाहु के अनुयायी थे उनसे हो गया था। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि श्वेत वस्त्र कौन पहनते हैं, ये पहनते हैं श्वेतांबर अनुयायी, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं दिगंबर, जो इनका दूसरा धर्म बना दिगंबर, तो इसके अनुयायी कौन थे? ये भद्रबाहु के अनुयायी थे। इनको दक्षिण जैनी भी कहा जाता है क्योंकि ये दक्षिण भारत से ही वापस आए थे, भद्रबाहु के अनुयायी थे और ये निवस्त्र रहते थे, यानी कि महावीर स्वामी द्वारा स्थापित जो मूल धर्म है वो कौन सा है, वो है दिगंबर वाला, ठीक है। दिगंबर जो पंथ है जैन धर्म का, ये मूल वो धर्म है जो महावीर स्वामी ने स्थापित किया था, ये महावीर स्वामी के ही आचरणों को मानता है, ठीक है। ये निवस्त्र रहते हैं और महावीर स्वामी को इन्होंने देवता नहीं माना, भगवान का दर्जा नहीं दिया, उनको इन्होंने पुरुष माना या महापुरुष माना, लेकिन देवता नहीं माना। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ हमारे जो प्रमुख जैन तीर्थंकर हुए इनके और इनके प्रतीक चिन्हों के बारे में। सबसे पहले जै-, जैन तीर्थंकर थे ऋषभदेव, इनका जो प्रतीक चिन्ह था वो था सांड, ठीक है। अजीतनाथ ये दूसरे जैन तीर्थंकर थे, इनका प्रतीक चिन्ह हाथी था।
इसके बाद बात करते हैं बाईसवें तीर्थंकर की, जिनका नाम था अरिष्ट नेमी, और इनका जो प्रतीक था वो शंख था। और अरिष्ट नेमी से एक बात आपको और याद रखनी है कि इन्हें कृष्ण का निकट संबंधी माना जाता है। तो किस जैन तीर्थंकर को श्री कृष्ण का संबंधी माना जाता है, निकट संबंधी माना जाता है? अरिष्ट नेमी को माना जाता है। यहाँ से भी आप कनेक्ट कर सकते हो कि इनका जो प्रतीक है वो शंख है, और शंख को हम श्री कृष्ण से भी जोड़कर देखते हैं, ठीक है। एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये जो पहले ऋषभ देव हैं, पहले तीर्थंकर, और जो बाईसवें तीर्थंकर हैं अरिष्ट नेमी, इन दोनों का उल्लेख ऋग्वेद में भी मिलता है, ठीक है। उसके बाद तेईसवें तीर्थंकर हुए थे पार्श्वनाथ, जिनका प्रतीक चिन्ह है सर्प। और फिर चौथे तीर्थ चौबीसवें तीर्थंकर हुए इनके महावीर स्वामी, जिनका प्रतीक चिन्ह है सिंह, ठीक है। तो आपको इनके प्रतीक चिन्ह याद रखना है, कम से कम इनके याद आपको रखना है जो मैंने आपको यहाँ पर बताया इन पांचों तीर्थंकरों के, ठीक है। अब बात करते हैं जैन साहित्यों के बारे में। जैन साहित्यों को क्या कहा जाता है? सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो यही है, जैन साहित्यों को आगम कहा जाता है, ठीक है। आपको प्रश्न बनेगा जैन साहित्यों को क्या कहा जाता है? आगम कहा जाता है। अब बात करते हैं कौन कौन से हैं इनके जैन साहित्य। देखिए जैन सिद्धांत किस में संकलित हैं? तो जैन सिद्धांत जिन पुस्तकों में संकलित हैं, जिन ग्रंथों में संकलित हैं, उन्हें अंग कहा जाता है और इनकी संख्या बारह है, ठीक है। बाद में इन अंगों को समझने के लिए इनका और अधिक विस्तार किया गया अगले से इनका, ठीक है, तो उनको कहा गया उपांग, इनकी संख्या भी बारह है। ग्रंथों की बात करें, ग्रंथों का विश्लेषण करने के लिए प्रकीर्ण की रचना की गई, इनकी संख्या भी दस है। भिक्षुकों के लिए जो नियम हैं, जो भिक्षु होते हैं इनके, उनके लिए जो नियम है वो भी एक किताब के अंदर संकलित किए गए, छेद सूत्र और मूल सूत्र। तो इनकी संख्या भी कितनी है? इनकी संख्या भी टोटल दस है। ये छः है, ये चार है। तो ये जैन साहित्य से यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है वो यही बनता है, जैन साहित्यों को क्या कहा जाता है? इन्हें आगम कहा जाता है, ठीक है। अगला है जैन तीर्थंकरों की जीवनी किसने लिखी है? तो देखिए एक किताब, एक ग्रंथ है जैन धर्म का जिसका नाम है कल्पसूत्र। तो कल्पसूत्र के अंदर जितने भी जैन तीर्थंकर हुए इनकी जीवनियां मिलती हैं और ये लिखा है भद्रबाहु ने। तो ये भी आपको याद रखना है, ये किसने लिखा है? भद्रबाहु ने ये ग्रंथ लिखा है। अब कुछ महत्वपूर्ण वन लाइनर देखते हैं जैन धर्म से रिलेटेड, ताकि हमारे जितने भी छूटे हुए प्रश्न हैं वो भी यहाँ पे कवर हो जाएं। सबसे पहला प्रश्न है, बौद्ध साहित्यों में महावीर स्वामी को क्या कहा गया है? तो बौद्ध साहित्यों के अंदर महावीर स्वामी का वर्णन किया गया है और इन्हें निघंट या नाथपुत कहा गया है। तो निघंट नाथपुत किसको कहा गया है? महावीर स्वामी को, जैन जो बौद्ध धर्म है उनके अंदर, ठीक है, बौद्ध साहित्यों में। अगला है, श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की मूर्ति किसने बनवाई थी? तो श्रवण बेलगोला जो कि कर्नाटक में है, जहां पर जो हमारे चंद्रगुप्त मौर्य थे इन्होंने भी यहां पे मृत्यु हुई थी उनकी श्रवण बेलगोला में ही, ठीक है। तो प्रश्न बनता है दक्षिण भारत में बौद्ध धर्म को, जैन धर्म को ले जाने का श्रेय किसको दिया जाता है? चंद्रगुप्त मौर्य को दिया जाता है, ठीक है। तो गोमतेश्वर की जो मूर्ति है यह चामुंड राय ने बनवाई थी, जो कि गंगवंश के मंत्री थे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है।
इसके अलावा मथुरा मूर्तिकला का संबंध किससे है? जैसे हमने ऊपर बात करी, जो श्वेतांबर धर्म के अनुयायी बने बाद में जैन धर्म में, वो मूर्ति पूजा में विश्वास करने लगे थे और मथुरा जो मूर्ति कला है उसी से उनकी अधिकतम मूर्तियां बनाई जाती थी। तो मथुरा मूर्ति कला का संबंध किससे है? ये जैन धर्म से है, ये आपको याद रखना है। स्यादवाद सिद्धांत का संबंध किससे है? तो स्यादवाद जिसको सप्तभंगी ज्ञान भी कहा जाता है, इसका संबंध भी जैन धर्म से है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पेपर के अंदर ये पूछा जा चुका है कि स्यादवाद किस धर्म से संबंधित है, ये जैन धर्म से संबंधित है। जैन धर्म में भूखा रहकर प्राण त्यागने को क्या कहा जाता है? जैन धर्म के अंदर भूखा रहकर यानी कि उप-, उपवास के माध्यम से प्राण त्यागने की प्रक्रिया को कहा जाता है सल्लेखना विधि। जैन धर्म में मठों को क्या कहा जाता है? तो जैन धर्म के अंदर मठों को बसदी कहा जाता है। किन जैन तीर्थंकरों का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है? ऊपर हमने बात करी ऋषभदेव और अरिष्ट नेमी का। अगला है राजस्थान में माउंट आबू पर स्थित दिलवाड़ा मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो देखिए जो दिलवाड़ा मंदिर है यह एक जैन मंदिर है और इसका निर्माण विमल शाह ने करवाया था। ठीक है, अगर पूछेगा किन शासकों ने करवाया तो सोलंकी वंश के शासकों ने करवाया, लेकिन अगर पर्टिकुलर नाम पूछा जाए तो विमल शाह जो कि इन सोलंकी शासकों के मंत्री थे। ठीक है, अगला है खजुराहो में जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? तो खजुराहो जो कि मध्य प्रदेश में आता है और यहाँ पर जैन मंदिरों का निर्माण करवाया था चंदेल शासकों ने। जैन धर्म ने अपने आध्यात्मिक विचारों को ग्रहण किया है, तो जैन धर्म ने जो उनके आध्यात्मिक विचार है इन्हें कहाँ से ग्रहण किया है? सांख्य दर्शन से इन्होंने इसको ग्रहण किया है। ठीक है, सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? कमेंट करके आप मुझे बताएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है महाजनपदों की जानकारी किस जैन ग्रंथ से मिलती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जैसे हमने वहां पर भी बात करी थी, बौद्ध धर्म जब हमने पढ़ा था कि बौद्ध कौन सा ग्रंथ है जिसमें हमें महाजनपदों के बारे में जानकारी मिलती है, तो वो था अंगुत्तर निकाय। इसी प्रकार एक जैन धर्म भी, एक जैन ग्रंथ भी है जिसका नाम है भगवती सुत। तो भगवती सुत में हमें सोलह महाजनपदों की जानकारी मिलती है। और अभी हमने जो ऊपर जैन साहित्य पढ़े, हमने पढ़ा कि जो अंग हैं उनकी संख्या कितनी है, बारह संख्या थी, तो उन्हीं में से एक है भगवती सुत। ठीक है, भगवती सुत किसका अंग है? ये अंग का ही एक हिस्सा है और इसी के अंदर सोलह महाजनपदों की जानकारी मिलती है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जैन धर्म। जैन धर्म से रिलेटेड हमने सारी बातों को यहाँ पर डिस्कस करा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और देखिए जो वो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको जो नोटिफिकेशन है वो हमको आपको मिल सके। ठीक है फ्रेंड्स, और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही इस सीरीज़ की अगर आपने प्लेलिस्ट देखनी है तो आप उसको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो पूरी वीडियोस, जहां पर हमने बौद्ध धर्म से पहले भी हमने वैदिक साहित्य और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बात करी थी। साथ ही आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you friends.